लुध्याना की गिल रोड स्थित लाइफलाइन अस्पताल में अब मोटापा घटाने के प्रोसीजर एंडोस्कोपी के जरिये भी हो सकेंगे इसके लिए अस्पताल से गैस्ट्रो एंट्रो लॉजी डिपार्ट्मेंट में एंडोस्कोपिक यूनिट खोला गया है जिसकी आजन मितल वगेस्ट्रों इंटस्टाइनल इंटर्वेंशन रेडियो लॉजिस्ट डॉक्टर अखिल मोंगा की देखरेक में काम करेगा लॉंचिंग के दौरान आयूजित कंटिन्यू मेडिकल एडूकेशन के दौरान डॉक्टर गौरब महेश्वरी ने बताया कि करोना महम की ही तरह मोटापा भी बड़ी स्मस्या बनता जा रहा है जीवन शैली में बदला वर डाइट कंट्रोल के बावजूद भी जो लोग मोटापे से निजहात नहीं पा सकते उनको मोटापा घटाने के प्रोसीजर की जरूरत पड़ती है यह प्रोसीजर आमतोर पर ओपन वैभव महेश्वरी ने कहा कि हर रविवार को सुबह नौ से पाँच बजे तक प्री एपॉइंटमेंट के साथ यह एंडोस्कोपिक प्रोसीजर किये जाएंगे उनने कहा कि अस्पताल के डारेक्टर डॉक्टर आरस महेश्वरी के निर्देशों पर स्पेशलिस्ट गैस् मरीजों की कंसल्टेशन वाफ फाइब्रो स्कैन कंसेशनल रेट्स पर की गई लुद्याना से हलचल के लिए अरुन की रिपोर्ट गैस्ट्रो डेपार्टमेंट तरफो एक नई शुरुवात ली सब तो बैदा सबनों कॉंग्रेचुलेशन दे मुबार का मैं दॉक्टर गॉरफ महेश्वरी सर्जिकल गैस्ट्रोंट्रोजिस्ट लिवर ट्रांस्प्रांट सरजन सब्सक्राइब अशसेलो ड्याना शहरद विच पहली वार एक एडवांस एंडोसकोपी सेंटर दालांच कार रही है जबिच मेरे नाल मेरे टीम आहे डोक्टर स्टाइट्र की चंडीगर्तो आही है नक्र अकिलमोंगा एं डक्र राजन मितल जिए अगले दिन स्वेरे कार जा सागदा बिना किसी चीरे दे ए फैसलिटी इस टेम जाता शी बॉंबे डेली या वड़े शेरां चे अपलाब दे लोध आना दे विच पहली बार लाइफलाइन घिल रोड दे विच साठी टीम इस फैसलिटी नो लेके आ रही है और दे नाल नाल डॉक्टर अखिल मौंगा जिड़े की साड़े डियॉल्जिस्ट ने सीनियर इंटर्वेंशन इडियॉल्जिस्ट ओ सारे चीज़ पहला शायद किसी अपरेशन नाल हों दे सीगे वी किसी बार लिवर चिपास पहगी या किसी लिवर दा कैंसर जड़ा फैल है यह सारे ट्रीट्मेंट जड़े कि शायद इवन कड़े बदे अस्ता ना दे विच उपलाब्द नहीं है गे स्टेम्डों दे आना दे विच ओ सारे लाइफ लाइन होस्पिटल दे विच बहुत कंसेशनल और अफोरड़ेबल रेट्स ते इंडर्यूस कर रहे हैं मैं डॉक्टर राजन मितल मैं सीनियर कंसल्टेंट गैस्ट्रेंटरोलजी और एंडोस्पिटल से हूँ मैंने यहाँ पे जो टिकनीक हमने लाइफ लाइन में लाने की कोशिश किये उसमें एंडोस्कोपी के थ्रू हम मुटापा कम करने कोशिश करते हैं यह बहुत पुरान के रस्ते ही जाएंगे और हम पेट के साइज को छोटा कर देते हैं पेट का साइज छोटा होगा तो आदमी पहले तो कम खाएगा और कम खाने के बाद क्या होगा कि जो खाएगा वो भी पेट में काफी देर तक रहेगा तो उससे वजन कम होना शुरू हो जाता है पर इसका वजन कम करने के लिए इसमें देखा गया है कि 3-4 महिने में एक मरीज का वजन 18-20% कम हो जाता है और जो कि बना रहता है तीन से 5 साल तक बना रहता है और वेट रीगें नहीं होता है तो यह एक नई टेकनीक है जो कि हमने ही पहले पारस में शुरू की थी आज से 2-3 साल पहले उसके बाद हमने वहाँ पे केसिस किये तो अब हम लुध्याना में इसे पहली बार लॉंच करने लगे हैं लाइफ लाइन होस्पिटल के माध्यम से इसके इलावा हम और बहुत सारी सर्विसेज जो कि advanced endoscopic techniques हैं जिसमें basic तो रहे गा ही कि endoscopy हो गई, colonoscopy हो गई और बाकी और भी techniques इसके साथ हम करने लगे हैं पर हमारा ज्यादा focus इस पे रहेगा कि हम इसे affordable care यहाँ पे दे सके हैं मेरा नाम डॉक्टर अखिल मोंगा है and I am consultant intervention radiologist basically जो हमारी यह science है इसके अंदर हम यह कुशिश करते हैं कि जिन patients के पास ना तो medically कोई treatment possible है और वो surgery की तरफ नहीं जाना चाहते हैं या surgery के लिए fit नहीं है उन लोगों के लिए हम ऐसी treatment लेके आए हैं जिसका अगर हम सुबा treatment करते हैं तो शाम तक या अगले दिन तक उनकी छुटी हो जाती है gastro जो department हम ये एक combined comprehensive department life line hospital में लेके आ रहे हैं यहाँ पे ना ही सिरफ medical treatment और surgical treatment रहेगा पर अगर जैसे कोई cancer का patient है जिसका liver cancer है उस liver cancer की जो नली खून की नली है वहाँ तक पहुंच के हम chemo जो normally आपने सुना होगा कि chemo खून से देते हैं पेशन के बाल उने लग जाते हैं और कई तकलीफ बनती है पूरा दिन admit रहना पड़ता है दिक्कतें बढ़ती है वेट लूज होता है वो सब नहीं करवाना पड़ता क्यूंकि हम सिरफ उस खून की नस्प में chemo दे रहे हैं जो सीधा cancer की तरफ जा रही है तो बाकी body बिल्कुल बची रहती है उसी प्रकार जैसे liver failure के patients होते हैं उसने देखा होगा उनका पेट फूलता रहता है पानी इकठा होता है तो वो जो पानी बार बार इकठा होता है वो एक तरीके से road block की तरह है खून जो liver की तरफ जा रहा है वो आगे निकल नहीं पाता क्यूंकि liver failure है बिना चीर फाड के हम उसके लिए एक bypass बना देते हैं वो खून निकल जाता है तो बार बार उनके पेट में पानी इकठा नहीं होता ये सब टेकनीक्स बहुत ही मुश्किल से आपको अवेलेबल होती हैं बड़े-बड़े hospitals में अवेलेबल होती हैं इनको हम easily लुध्याना जैसे शहर में सब कुछ लाना चाहते हैं ताकि जो patients हर बार पानी निकलवाने के लिए हफते हफते डॉक्टर के पास जाते हैं infection के से periods होते हैं उन सब को हम ऐसी जिन्दगी दिय सके हैं कि अगर वो दो चार साल भी जो आगे उनके पास हैं वो बहुत अच्छे से निकले हुआ